Hello students, next देखेंगे क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है। देखो गिवन कंडीशन से शुरू करते हैं। ओके, देखो A is 3 times as efficient as B, इसका मतलब क्या हुआ, ए जो है कम समय में काम रेडी कर सकता है और 3 गुना कम समय में काम रेडी कर सकता है। It means A's 1 days work जो है वो एक्चुअल में बीज 3 डेज वर्क के इक्वल होगा। अब आप कहोगे सर ये 3 तो स्किप लगा था, ए इज 3 टाइम, बेटा देखो ए इज 3 टाइम एफिशिएंट है, इसका मतलब बी जितने समय में काम करेगा ना उसके 3 गुना कम समय में ए काम रेडी कर देगा। इसका मतलब ए एक दिन में काम करेगा तो ये 3 गुना ज्यादा समय लेगा, जब तो ये एफिशिएंट होगा। अपन को कम समय वाला आदमी चाहिए कि ज्यादा समय वाला आदमी चाहिए? कम समय वाला आदमी चाहिए, कम समय वाला ज्यादा वो जो एफिशिएंट हुआ, समझे ऐसा, ठीक है। सो, uh, लेट, आगे देखो क्या कह रहा है, also A takes 30 days less than B for doing the same work. Okay, उसके लिए पहले इक्वेशन बनानी पड़ेगी आपको, इक्वेशन के पहले लेट करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं अपन let A takes X days to complete the, the work and B takes 3x days to complete the work. समझे मैं क्या कह रहा हूँ? ए को x डेज लग रहे हैं तो बी को 3x उससे ज्यादा लग रहा है, इसका मतलब ए को इससे 3 गुना कम समय लग रहा है, ऐसा है इसका मतलब। तो एक्यूरेसी किसमें आई, ए में आई, एफिशिएंसी किसमें आई, ए में आई, ऐसा। अब देखो इक्वेशन को, also A takes 30 days less than B, मतलब कि जो ए का जो टाइम है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ए का जो काम करने का जो टाइम है ए का, तो ए के एक्स डेज हैं एक्चुअल में कंप्लीट करने के टाइम है ना, ए के कितने एक्स डेज हैं, तो वो एक्चुअल में 30 डेज लेस देन है बी से। ये वाली चीज समझ में आएगी, ये बताओ आप मुझे, बताओ क्लियर हो गया चीज से? मतलब देखो इस बात को ऐसे समझो, ए ने जो टाइम लिया है, ए ने टाइम लिया एक्स, वो एक्चुअल में किसके इक्वल है, 30 डेज कम है, लेस है किससे, बी से, तो बी का थ्री एक्स उसमें से माइनस थर्टी, सिंपल, 30 को इधर भेज दो और थ्री एक्स माइनस एक्स को यहाँ भेज दो, 30 इक्वल्स टू टू एक्स, और ये हो गया आपके पास फिफ्टीन एक्स की वैल्यू। अब इससे मैं क्या निकालूंगा, find the time taken by them if they work individually, अगर काम करते हैं तो उसका आंसर निकालो आप मुझे। देखो हाँ, इंडिविजुअली अगर काम करते हैं तो ए टेक्स, इस एक्स की वैल्यू को यहाँ रख दे तो A takes 15 days to complete the work and B takes three x से करें तो फिफ्टीन थ्री ज़ा forty five days to complete the work. बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। तो ये हुआ आपका कंप्लीट फर्स्ट इंडिविजुअली वाला पार्ट। टुगेदर वाले पार्ट पर आ जाओ, नेक्स्ट स्लाइड पे देखो आप। टुगेदर वाले पार्ट के लिए कैसे करें, अगर वो दोनों एक साथ काम करें तो A and B, if A and B या फिर A and B's one days work, पहले उनका एक दिन का काम निकाल लेते हैं ना। देखो ए का एक दिन का काम कितना था, A takes, uh, 15 days to complete the work, ठीक है। अब इस बात से समझना आप, ए का जो एक्स, ए का जो ए टोटल टाइम कितना ले रहा है, 15 डेज ले रहा है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि ए का एक दिन का काम, काम कितना है, तो आप क्या बोलोगे, 15 डेज को उल्टा कर दोगे वन बाय फिफ्टीन। आगे देखो बी टोटल 45 डेज लेता है काम कंप्लीट। अब मैं पूछूँ अगर वो एक दिन में कितना वर्क करेगा, तो आप कहोगे वन बाय फोर्टी फाइव। समझे, बिल्कुल सिंपल है। एलसीएम ले लो, 15 45, 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, थ्री थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा फाइव नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव और वन, फोर बाय फोर्टी फाइव। ठीक है सर, ये हो गया टोटल। यहाँ तक समझ में आ गया होगा, बिल्कुल आ गया सर। आगे सुनो, अब मैं ऐसा कह रहा हूं आपसे कि टुगेदर टाइम कितना ले रहा था वो ना, तो सेकंड केस जो पूछ रहा है वो आपसे क्या पूछ रहा है, A and B together taken time to complete the work 45 upon 4 days लेंगे ये, समझे। अगर इसको आपको वैसे लिखना है तो कैसे लिखोगे, फोर वन ज़ा फोर, फिर फोर वन ज़ा फोर, फिर वन बाय फोर। समझ में आया कुछ? इतने दिन लगेंगे उनको दोनों को कंप्लीट करने में काम को, अगर वो दोनों एक साथ करते हैं तो टुगेदर। आया कुछ समझ में? A and B together taken time to complete the work 45 upon 4 days. Clear है यहाँ तक? तो ये सेकंड पार्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 14 का।